Hello friends, welcome to my channel Neema's corner और मैं हूं नीमा। सबसे पहले तो मुझे कमेंट करके आप लोग बताओ कि मैं कैसी लग रही हूँ, क्योंकि मुझे ये वीडियो में जो मैंने makeup किया ना इतना ज़्यादा पसंद आया कि इस makeup के बाद, वीडियो के बाद भी मैं कम से कम एक दो घंटे तक ऐसे ही तैयार होकर बैठी हूँ। ये जब से लॉकडाउन का चक्कर हुआ है ना तब से घर में ही बोरिंग फीलिंग हो रही थी, तो मैंने सोचा भाई आज तो makeup कर लेती हूँ, तैयार हो जाती हूँ। तो कैसे किया है मैंने makeup वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने फेस वॉश कर लिया था, जिसकी वजह से थोड़ा सा ना स्किन टाइट टाइट सा लग रहा था, तो मैंने अप्लाई किया है टोनर बायोटिक का। उसके बाद मैंने वाओ की फेस क्रीम अप्लाई करी है। इसका रिव्यू मेरे चैनल पर बहुत जल्दी आएगा। ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है और बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। इसके बाद मैं आजकल जो यूज़ कर रही हूँ ना, ये है द मॉम्स को का फेस सीरम। फेस सीरम और फेस क्रीम मैं दोनों रात को यूज़ करती हूँ। इस तरीके से डालते हैं ना जब फेस पे तो कुछ ना कुछ गिर ही जाता है प्रोडक्ट आपके ऊपर, तो इस तरीके से ना डाल के हाथ पे लगाइए और फिर रब करके अपने फेस पे लगाइए। जो भी प्रोडक्ट आप लगा रहे हैं उसके बाद makeup स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा गैप ज़रूर रखिए। तो अब मैंने दो मिनट का गैप के बाद अब मैं लगा रही हूँ पर्पल का प्राइमर, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम मुझे हो जाती है गर्मियों में, तो मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है प्राइमर, स्पेशली उस जगह पे जहाँ पे आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम हो ना, वहाँ पर ज़रूर लगाइए। हाई कवरेज फाउंडेशन चाहते हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसे मैं कभी कभी अप्लाई करती हूँ। यह है लोटस का फाउंडेशन। स्क्रीन पे मैंने इसका नाम और शेड लिख दिया है क्योंकि कई लड़कियां मुझसे शेड पूछेंगी। बहुत ज़्यादा हाई कवरेज जब चाहते हो ना तब इसे ट्राई करना, क्योंकि मुझे लगता है रेगुलर के लिए ही थोड़ा सा ज़्यादा है। आप देखोगे मैं इसे ब्लेंड करूँगी ना तो मेरी स्किन पे आप देखोगे चेंज। मुझे इतनी ज़्यादा हाई कवरेज वाले रोज़ के लिए पसंद नहीं आते फाउंडेशन। रेगुलर के लिए मैं लैक्मे के फाउंडेशन को प्रेफर करती हूँ या स्टिक्स को प्रेफर करती हूँ। आप चाहो तो इसे रेगुलर भी यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है। तो अब मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आज मैंने गलती से ये कॉलर वाली टी शर्ट पहन ली, पोलो नेक बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं पता नहीं। इसकी वजह से ना makeup आधा तो मेरा इसके कॉलर्स में ही लग गया था। तो जब भी, भी आप makeup कर रहे हो ना तो कपड़े ऐसे पहनो जिसमें आपके कपड़े ख़राब ना हों। कॉम्पैक्ट की जगह पे मैं यूज़ करूँगी लूज़ पाउडर का, क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा है और आपको स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होने वाली है। तो मैं यहाँ पे लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का, और अच्छे से अच्छी लेयर जिसकी वजह से बिल्कुल स्वेटिंग ना हो लगा लूँगी। और स्पेशली अपनी अंडर आइज़ पे ज़रूर लगाऊंगी, क्योंकि अभी हम आई makeup करने वाले हैं तो हो सकता है वो थोड़ा सा गिर गुरा जाए, तो थोड़ा सा आईज़ के नीचे अच्छे से लगाइए। और जहाँ पे भी आपको लगता है कि आपका फाउंडेशन क्रीज कर जाएगा, चटक जाएगा, जैसे कई लड़कियाँ बोलती है कि हमारे में क्रैक्स पड़ गए फेस पे, तो वहाँ पर आप कॉम्पैक्ट को या लूज़ पाउडर को थोड़ा सा ज़्यादा लगाइए। आई शेडो के लिए मैंने NY Bae का Pink आई शेडो यूज़ किया है। सबसे पहले इसे मैं अपनी पूरी आईलिड पे लगा लूँगी। ये मुझे बहुत अच्छा लगता है आई शेडो, बहुत ही नेचुरल सी ना शाइन दे देता है ये। अब मैं आई शेडो पैलेट यूज़ करने वाली हूँ, यह है फॉकलर का। इसमें से मैं दो शेड को यूज़ करने वाली हूँ। एक तो Pink है, इसे मैं आउटर साइड पे लगा लूँगी इस तरीके से। अभी हम सिर्फ प्लेस करेंगे, ब्लेंड हम बाद में करेंगे।
बहुत ही अच्छी पिगमेंटेशन थी इसकी। अब ब्लू आई शेडो पता नहीं ब्रश से लग ही नहीं रहा था, तो मैंने फिंगर्स का यूज़ किया। भाई फिंगर्स से आई शेडो लगाने में तो मैं माहिर हूँ, आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत जल्दी आई makeup हो जाता है फिंगर की मदद से, कोई ब्रश वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने क्या किया है, बेसिकली हाफ आईलिड पे लगाया है Pink शेड और अंदर की तरफ लगाया है Blue शेड। अब मैं ब्रश की मदद से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सेम चीज़ हम करेंगे दूसरी आँख पे भी, पर मैं तो आपको बोलूँगी भाई ब्रश व्रश छोड़ो, फिंगर की मदद से आई शेडो लगाओ, बहुत ही आराम से लग जाता है। अब देखो Blue वाला मैंने इसमें भी फिंगर की मदद से रख लिया है और अच्छे से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी ब्रश की मदद से। आज फर्स्ट टाइम मैं आपको बताना चाहती हूँ, बहुत ही गर्व की बात है मेरे लिए कि मेरा wingeyeliner दोनों आंखों में बराबर लगा है, वरना तो इतनी मुसीबत होती है ना कि पूछो ही मत। तो लाइनर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Stay Quirky का आईलाइनर, बट उससे पहले आईब्रोज़ का काम कर लेते हैं। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ कैमलियन, कुछ लोग बोलते हैं चैमलियन, कुछ बोलते हैं कैमलियन, मुझे नहीं पता इसका नाम क्या है। ये है ब्राउन कलर की आईब्रो पेंसिल। पता नहीं क्यों आईब्रो पेंसिल मैं जब भी यूज़ करती हूँ ना, मुझे मेरी शक्ल शिनचैन जैसी लगने लग जाती है, आईब्रोज़ इतनी मोटी मोटी लगने लग जाती है कि पूछो मत। इसलिए मैं हमेशा रेगुलर जब भी makeup करती हूँ ना, नहीं यूज़ करती हूँ, कभी कभी ही मैं आईब्रो पेंसिल को यूज़ करती हूँ। अगर आप रोज़ यूज़ करने लग जाओगे ना तो आपको आपकी नॉर्मल आईब्रोज़ अच्छी नहीं लगेंगी, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती हूँ। तो अब मैंने इसे अच्छे से कर लिया है। अब देखोगे आप कितनी मोटी मोटी लग रही है, डार्क डार्क। तो लाइनर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Stay Quirky का Blue जेल आईलाइनर। अब एक चीज़ मुझे समझ नहीं आती, इस शेड को Stay Quirky वाले Blue बोलते हैं और पर्पल में अभी मैं काजल लगाऊंगी ना तो उसमें लिखा हुआ है ग्रीन। अब मुझे नहीं पता कि ये Blue में आएगा कि ग्रीन में आएगा, बट बिल्कुल एग्जैक्ट मैचिंग है ये Stay Quirky का जेल आईलाइनर Blue और प्लम का ग्रीन काजल। अभी देखोगे ना आप, मैं अभी आंखों के नीचे लगाऊंगी ग्रीन काजल और यहाँ पर मैंने लगाया है Stay Quirky का जेल आईलाइनर। तो दोनों आंखों पे लगा लूँगी मैं। और फर्स्ट टाइम लाइफ में मेरा आज तक wingeyeliner बराबर लगा है। मुझे इतनी खुशी आज तक नहीं हुई, इतनी खुशी तो मेरे को 12वीं पास करने पे भी नहीं हुई थी जितनी आज हो रही है। तो अब मैंने प्लम का काजल लगा लिया है और ये देखो आप, ये ग्रीन काजल है और वो Blue लाइनर है, बट बिल्कुल एग्जैक्ट है, पता नहीं कैसे। अब मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक, बट मैं लगाऊंगी चीक्स पर, क्योंकि ये जो लिपस्टिक है ना शुगर की, ये मुझे इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है एज अ ब्लश। जी हाँ, ये एज अ ब्लश मुझे बहुत अच्छी लगती है। बट जब भी आप ब्लश लगाओ ना लिपस्टिक से, तो दोनों गालों पे एक साथ ना लगाओ। जैसे मैंने यहाँ पे दोनों गालों पे लगा दिया तो इसको ब्लेंड करने में मुझे थोड़ी सी आफत आ रही थी। तो क्या करना है आपने, पहले एक गाल पे डॉट बनाइए, उसे ब्लेंड कर लीजिए, फिर दूसरे गाल की तरफ जाइए। नहीं तो क्या होता है ना, आजकल की लिपस्टिक्स जो होती हैं थोड़ी थोड़ी मैट होने लग जाती है, तो ब्लेंड करने में आपको बहुत आफत आएगी। तो ऐसा ना करो, एक एक करके लगाओ। बट ये लिपस्टिक मुझे एज अ ब्लश बहुत ज़बरदस्त लगती है। अब लगाऊंगी मैं लिपस्टिक रेड हॉट, क्योंकि मुझे रेड हॉट लिपस्टिक बहुत अच्छी लगती है। यह है NY Bae Shakti का शेड नंबर मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिया है। अभी शेड नंबर मुझे नहीं याद है तो मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिया, बट देखना जैसे ही लगा लोगे ना आपके फेस में हज़ार वॉट का बल्ब जल जाएगा। अब कॉन्टोरिंग भूल गई थी मैं, तो कॉन्टोरिंग मैं कर रही हूँ। ये है वेट एंड वाइल्ड की कॉन्टोरिंग पैलेट। आज बहुत टाइम था makeup करते वक्त मेरे पास, तो मैंने सब नए प्रोडक्ट्स अपने मुंह पे लगा लिए। तो मैंने कहा चलो ट्राई करके देखते हैं, पता नहीं अच्छी लग रही हूँ कि नहीं लग रही हूँ, वो तो आप लोग ही बताओगे। बट हाँ, मैंने कुछ नए नए प्रोडक्ट्स ट्राई किए हैं, जैसे wing liner first time try किया, contouring palette first time try की, नोज़ कॉन्टोरिंग भी कर ली भाई मैंने आज तो, पता नहीं <laughs> मैंने कहा चलो आज सभी ट्राई कर लेती हूँ। तो ये कॉन्टोरिंग पैलेट भी मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, मतलब makeup में तो नहीं किया है, वैसे ट्राई करती रहती हूँ शीशे के आगे, बट हाँ makeup में फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया मैंने। मस्कारा लगाना भूल गई थी मैं खुशी के मारे कि मेरा आज wingeyeliner अच्छा लग गया है, तो मस्कारा लगाना मैं भूल गई थी, तो मैंने कहा चलो बाद में लगा लेती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को पता ही है कि नीमा कुछ ना कुछ भूलती रहती है, तो इसलिए मैंने कहा चलो अपने ही लोग हैं, टेंशन लेने की बात ही नहीं है। तो अब मैंने मस्कारा लगा लिया है, और तो मस्कारा मैंने लगा लिया है, कोई फॉल्स आई लैशेज़ वगैरह मैंने नहीं लगाई है। हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का हाइलाइटर। इसे तो बस ज़रा टच करने की देरी है, ये आपको ऐसा चमका देगा ना कि पूछो ही मत, स्ट्रीट लाइट लगने लग जाओगे आप, इतना चमका देता है ये आपको। ज़रा सा टच कीजिएगा इसको, नहीं तो बड़ा ख़तरनाक वाला ग्लो आने वाला है फेस पे। तो मैंने इसे लगा लिया है, बड़ा छू छू के, अगर ज़्यादा लग जाएगा ना ये तो बड़े ही ख़तरनाक वाले बिजली लगने वाले हो आप, तो इसलिए ज़रा सा टच करना है इसे, ज़्यादा बार छूना नहीं है इसको। अब मैं makeup सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ Faces Canada का प्रो अल्टीमेट। ये आपके makeup को घंटों तक टिका रहने देगा, जिससे कि आप कितना भी शादी में जाके नाच लो, गा लो, खा लो, पी लो, बिल्कुल भी आपका makeup नहीं हिलने वाला है। ज्वेलरी की अगर मैं बात करूँ, ये माणिक के ज्वेलर्स की ज्वेलरी है। इसका ज्वेलरी हॉल मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कुछ दिन पहले, नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। भाई साड़ी तो ज़बरदस्त है ही, उसके साथ साथ ये जो ज्वेलरी और जो ये makeup हुआ है ना वो ज़बरदस्त हुआ है। साड़ी की अगर मैं बात करूँ, ये है ओया फैशन की, इसका रिव्यू मेरे चैनल पर बहुत जल्दी आएगा। ब्लाउज़ भी रेडीमेड मैंने वहीं से मंगवा लिया था, मैंने कहा भाई अब टेलर के पास जाना तो टेंशन वाली बात हो जाएगी, तो रेडीमेड ब्लाउज़ खरीद लेती हूँ। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मैं कैसी लग रही हूँ, makeup कैसा कैसा लग रहा है, ज्वेलरी कैसी लग रही है, ओवरऑल आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं ट्राई करूँगी कि आपके हर टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। Thank you, thanks for watching.